Guys, ऐसे सेंटेंसेस आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे सिर्फ हंसने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ रोने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ बोलने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ सुनने से काम नहीं चलेगा, सिर्फ बात करने से काम नहीं चलेगा। गाइज, जब इस टाइप की सिचुएशन आ जाए तब इसे आप English में कैसे बोलोगे? तो देखते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले यूज करना है जस्ट प्लस वर्ब की fourth form plus will not work. Will not work का मतलब काम नहीं चलेगा। ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। समझते हैं एग्जाम्पल से। सिर्फ हंसने से काम नहीं चलेगा, तो सबसे पहले अकॉर्डिंग टू रूल यूज करना है जस्ट, इसके बाद लगाना है वर्ब की फोर्थ फॉर्म। वर्ब है हंसना, इट मीन्स लाफिंग। इसके बाद लगाना है Will not work. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys, just laughing will not work. It means सिर्फ हंसने से काम नहीं चलेगा। अगला एग्जाम्पल है सिर्फ रोने से काम नहीं चलेगा, तो इसका English बनेगा just crying will not work. Just crying will not work, it means सिर्फ रोने से काम नहीं चलेगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है सिर्फ बोलने से काम नहीं चलेगा, तो इसका English बनेगा just speaking will not work. Just speaking will not work, it means सिर्फ बोलने से काम नहीं चलेगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है सिर्फ सुनने से काम नहीं चलेगा, तो इसका English हो जाएगा just listening will not work. Just listening will not work, it means सिर्फ सुनने से काम नहीं चलेगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है सिर्फ बात करने से काम नहीं चलेगा, तो इसका English बनेगा just talking will not work. Just talking will not work, it means सिर्फ बात करने से काम नहीं चलेगा। अगला एग्जाम्पल है सिर्फ चाय बनाने से काम नहीं चलेगा। गाइज, इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। गाइज, ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे बिल्कुल सही समय पर आपने उसे बताया है, बिल्कुल सही समय पे आपने बोला है, बिल्कुल सही समय पे वह खेल रहा है, बिल्कुल सही समय पे मैं वहां जाऊंगी, बिल्कुल सही समय पे आप जा रहे हो। गाइज, तो जब इस टाइप की सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो देखते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले लगाना है आपको सेंटेंस। अब गाइज, जैसा आपका यहाँ पे सेंटेंस होगा उस टाइप से आप ट्रांसलेट करोगे। इसके बाद लगाना है in the nick of time, या फिर आप इसे भी कह सकते हो एट the right time. इसका मतलब है बिल्कुल सही समय पे। तो ये हो गया गाइज आपका स्ट्रक्चर। समझते हैं एग्जाम्पल से। बिल्कुल सही समय पे आपने उसे बताया है, तो सबसे पहले दोस्तों आपको लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है आपने उसे बताया है, तो देखना है कि आपका सेंटेंस है कैसा। ये सेंटेंस है प्रेजेंट परफेक्ट का, और प्रेजेंट परफेक्ट का आपका रूल होता है सब्जेक्ट प्लस हैव और हैज प्लस वर्ब की third form and then object. तो आपने उसे बताया है, इसका English बनेगा you have told him.
इसके बाद लगाना है in the nick of time, या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो at the right time, दोनों आपका सही है। तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, you have told him in the nick of time. It means बिल्कुल सही समय पे आपने उसे बताया है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही समय पे आपने बोला है। तो सबसे पहले यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है आपने बोला है, it means you have spoken. इसके बाद लगाना है in the nick of time. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, you have spoken in the nick of time. It means बिल्कुल सही समय पे आपने बोला है। अगला एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही समय पे वह खेल रहा है। तो सबसे पहले यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह खेल रहा है, तो ये सेंटेंस है प्रेजेंट कंटिन्यूअस का, तो इसका English बनेगा ही is playing. इसके बाद लगाना है in the nick of time. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, he is playing in the nick of time. It means बिल्कुल सही समय पे वह खेल रहा है। अगला एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही समय पे मैं वहां जाऊंगी। तो सबसे पहले यूज करना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं वहां जाऊंगी, तो ये सेंटेंस है फ्यूचर इंडेफिनिट का, तो इसका English बनेगा I will go there. इसके बाद लगाना है in the nick of time. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, I will go there in the nick of time. It means बिल्कुल सही समय पे मैं वहां जाऊंगी। अगला एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही समय पे आप जा रहे हो। तो सबसे पहले आपको लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है आप जा रहे हो, तो इसका English बनेगा you are going. इसके बाद लगाना है in the nick of time. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों, you are going in the nick of time. It means बिल्कुल सही समय पे आप जा रहे हो। अगला एग्जाम्पल है, बिल्कुल सही समय पे उसने मुझे बताया। गाइज इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। गाइज ऐसे सेंटेंसेस भी आप डेली लाइफ में यूज करते हो, जैसे चाहे जो हो जाए मैं उससे बात नहीं करूंगा, चाहे जो हो जाए मैं आपको नहीं बुलाऊंगी, चाहे जो हो जाए वह इस जॉब को नहीं करेगी, चाहे जो हो जाए मैं अंग्रेजी बोलूंगा, चाहे जो हो जाए वह आपस नहीं आएगा। गाइज जब इस टाइप की सिचुएशन आ जाए तब आप इसे English में कैसे बोलोगे? तो देखते हैं सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर। सबसे पहले आपको लगाना है whatever may happen. Whatever may happen का मतलब चाहे जो हो जाए। इसके बाद लगाना है सेंटेंस। अब गाइज यहाँ पे सेंटेंस आपका जैसा होगा उस टाइप से आप बनाओगे। क्लियर? ये हो गया आपका स्ट्रक्चर। समझते हैं एग्जाम्पल से। चाहे जो हो जाए मैं उससे बात नहीं करूंगा, तो आपका रूल कहता है सबसे पहले आपको लगाना है whatever may happen. इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं उससे बात नहीं करूंगा, तो आपको देखना है कि ये सेंटेंस आपका कैसा है। ये सेंटेंस है फ्यूचर इंडेफिनिट का, नेगेटिव का, तो आपका English बनेगा I will not talk to her. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों whatever may happen I will not talk to her. It means चाहे जो हो जाए मैं उससे बात नहीं करूंगा। अगला एग्जाम्पल है चाहे जो हो जाए मैं आपको नहीं बुलाऊंगी। तो सबसे पहले लगाना है whatever may happen, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं आपको नहीं बुलाऊंगी, तो इसका English बनेगा I will not call you. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys whatever may happen I will not call you. It means चाहे जो हो जाए मैं आपको नहीं बुलाऊंगा। अगला एग्जाम्पल है चाहे जो हो जाए वह इस जॉब को नहीं करेगी। तो सबसे पहले यूज करना है whatever may happen, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह इस जॉब को नहीं करेगी, तो इसका English बनेगा she will not do this job. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया guys whatever may happen she will not do this job. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों whatever may happen she will not do this job. It means चाहे जो हो जाए वह इस जॉब को नहीं करेगी। अगला एग्जाम्पल है चाहे जो हो जाए मैं अंग्रेजी बोलूंगा। तो सबसे पहले यूज करना है whatever may happen, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है मैं अंग्रेजी बोलूंगा, तो इसका English बनेगा I will speak English. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों whatever may happen I will speak English. It means चाहे जो हो जाए मैं अंग्रेजी बोलूंगा। अगला एग्जाम्पल है चाहे जो हो जाए वह वापस नहीं आएगा। तो सबसे पहले यूज करना है whatever may happen, इसके बाद लगाना है सेंटेंस। सेंटेंस है वह वापस नहीं आएगा, तो इसका English बनेगा he will not come back. तो आपका कंप्लीट सेंटेंस हो गया दोस्तों whatever may happen he will not come back. It means चाहे जो हो जाए वह वापस नहीं आएगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल है चाहे जो हो जाए मैं मूवी के लिए नहीं जाऊंगी। गाइज इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में बनाना है। तो बस गाइज आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। I hope आपको यह वीडियो समझ में आया होगा, तो आप कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.